नमस्कार दोस्तों, भारतीय किसान यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस video में हम arandi ki kheti बुवाई से अंत तक कैसे करें इसकी संपूर्ण जानकारी के बारे में चर्चा करेंगे। यानी दोस्तों बम्पर उपज लेने के लिए बुवाई से अंत तक कौन कौन सी क्रियाएं करनी उनको शॉर्ट एंड स्वीट तरीके से अपन जानेंगे। यानी दोस्तों आज के बाद आपको अरंडी की खेती से रिलेटेड कोई भी video देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं, जानते हैं कि ये क्रियाएं कौन कौन सी हैं। दोस्तों अगर बात करें कि बुआई का समय क्या है अरंडी का, तो खरीफ और रबी दोनों में लगभग बोते हैं इसको, ज़्यादातर खरीफ में बोते हैं। राजस्थान और गुजरात में इसको जुलाई से लेकर अगस्त में बोते हैं और दोस्तों दक्षिणी भारत में 15 जून से ही इसकी बुआई चालू हो जाती है और रबी के अंदर इसको 15 सितंबर से लेकर 15 अक्टूबर के बीच में बोते हैं। दोस्तों दोस्तों अगर बात करें इसकी बुआई की दूरी के बारे में तो लाइन से लाइन की दूरी ज़्यादातर 3 फीट यानी 90 सेंटीमीटर रखी जाती है और पौधे से पौधे की दूरी 60 सेंटीमीटर यानी 2 फीट के बीच में रखी जाती है। लेकिन दोस्तों यह अलग अलग रखी जाती है सिंचित और असिंचित इलाकों में। सिंचित इलाकों में दोस्तों 90 से 120 सेंटीमीटर यानी 3 से 4 फीट लाइन से लाइन की दूरी रखी जाती है। वहीं दोस्तों पौधे से पौधे की दूरी 2 फीट के हिसाब से रखी जाती है और असिंचित इलाकों में दोस्तों लाइन से लाइन की दूरी रखी जाती है 2 फीट और पौधे से पौधे की दूरी 1.5 फीट ही रखी जाती है, क्योंकि पानी की सुविधा नहीं होती है तो पौधे उतनी ग्रोथ नहीं कर पाते हैं। दोस्तों किस्मों पर भी डिपेंड करता है कि उसको कितनी दूरी पर रखें, यानी कई प्रकार की बातों पर यह डिपेंड करता है, तो वो अलग अलग आप रख सकते रख सकते हो। और इसकी बुआई की गहराई के बारे में बात करें तो बीज को 4 से 5 सेंटीमीटर गहरा बोना है। फसल की लाइन के अंदर 30 से 40 दिन की फसल पर मेड़े बना दें ताकि सिंचाई आराम से हो सके और एक सुरक्षित खेती हो सके, नमी सुरक्षित हो जाए, यानी कम पानी की जरूरत पड़े और नमी आसानी से ख़त्म ना होवे। दोस्तों अगर बात करें बीज दर के बारे में तो बीज दर भी अलग अलग दूरी पर अलग अलग रहेगी, लेकिन जो जनरली रखी जाती हैं वो तो वो हाइब्रिड किस्मों की बीज दर 2 किलो प्रति एकड़ के हिसाब से रखी जाती है और नॉर्मल किस्मों की बीज दर 5 किलो प्रति एकड़ के हिसाब से रखी जाती है। दोस्तों बीज को बुआई से पहले उपचारित कर ले ताकि बाद में सभी रोगों पर टीका लग जाए और लगभग सभी प्रकार के रोग न के बराबर आए, आए और लगभग फसल का भी अच्छा विकास होए। तो उसके लिए अपने को बीज को बोने से पहले प्रति किलो बीज पर 2 ग्राम कार्बेंडाजिम 12% प्लस मैनकोजेब तिरसठ परसेंट नामक फफूंदनाशक, या दोस्तों अगर आप जैविक फफूंदनाशक का प्रयोग करना चाहते हो तो दोस्तों उसके लिए आप ट्राइकोडर्मा विरिडी को 10 ग्राम प्रति किलो बीज के हिसाब से बीज पर स्प्रे करके बीज को छाया में सुखाकर वापस बो दीजिए। वहीं दोस्तों आप अंतरा सस्य करना चाहते हो, यानी जब तक ये बड़ी हो उस तो उसके बीच में जो लाइनों के बीच में जगह उसमें आप उड़द और मोट की फसल कम दिनों वाली लेकर भी आप अच्छा मुनाफा कमा सकते हो, यानी अतिरिक्त मुनाफा कमा सकते हो। तो उसके बीच में भी आप उड़द और मोट की जो आपको स्क्रीन पर दिख रही है कम अवधि वाली वो किस्में लगाकर आप अच्छा उत्पादन ले सकते हो। लेकिन इसमें आपको लाइन से लाइन की दूरी 120 सेंटीमीटर यानी 4 फीट ही रखनी होगी, तभी यह काम अच्छे से सक्षम होगा। बात करें बुआई से अंत तक खाद उर्वरकों के बारे में और उनको देने के तरीके के बारे में, तो दोस्तों सिंचित और असिंचित इलाकों में दोनों खाद उर्वरक अलग-अलग हैं। इनको अपन 3 बार में करके देंगे, बुआई के समय और बुआई के 30-35 दिन पर और दोस्तों 65 से 70 दिन की फसल पर। साथ ही साथ दोस्तों अपन डीएपी के बजाय एसएसपी के जरिए देंगे ताकि दोस्तों अपने को फ्री में सल्फर और कैल्शियम तत्व मिल जाए। तो दोस्तों इसके लिए खाद उर्वरकों की मात्रा सिंचित और असिंचित इलाकों के बारे में बात करें तो प्रति एकड़ यानी 40 आरी 40 बिस्वा या 8 कनाल जमीन, या दोस्तों आप इसको एक हेक्टेयर के अंदर 2.5 एकड़ होते हैं तो अपन एक एकड़ के बारे में बात करें तो आप जैसा भी आपकी तरफ नाप चलता है उस हिसाब से आप इसका अनुमान लगावें। तो सिंचित इलाकों की आपको स्क्रीन पर दिख रही है मात्रा, उस प्रकार से आप बुआई के समय बुआई के 30 से 35 दिन की फसल पर और 65 से 70 दिन की फसल पर डालें। साथ ही साथ दोस्तों अब आपको असिंचित इलाकों हेतु बुआई के समय यूरिया, सिंगल सुपर फास्फेट और म्यूरेट ऑफ पोटास तीनों की मात्रा दिख रही है प्रति एकड़ के अंदर। और साथ ही साथ 35 से 40 दिन की फसल पर भी यूरिया की मात्रा और 65 से 70 दिन की फसल पर भी यूरिया की मात्रा दिख रही है। दोस्तों अगर बात करें अब की बुआई से अंत तक सिंचाई किस प्रकार से करें और सिंचाई का प्रबंधन किस प्रकार से करें, तो यह एक पेरिनियल फसल यानी यह एक सीजन से भी ज़्यादा समय लेती है, अतः इसमें सिंचाई का बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान है और सिंचाई करने पर अच्छी उपज प्राप्त होती है। तो वैसे तो आपको 15-20 दिन के अंतराल में 8-10 सिंचाइयाँ बारिश के अतिरिक्त ज़रूरत पड़ती हैं, तो वो बारिश पर भी डिपेंड करता है कि बारिश कितनी हो रही है या नहीं हो रही है, आपने फसल कैसे लगाई है, आपके इलाके में बारिश कैसे होती है। सबसे पहले तो आपको सीडलिंग स्टेज में यानी जब पौधा छोटा होता है तो उस समय अवश्य सिंचाई करनी है। उसके बाद में जो पुष्पन शुरू होता है उसके समय आपको अवश्य सिंचाई करनी है और सेकेंडरी फ्लोरिंग जो होता है उसमें भी आपको महत्वपूर्ण सिंचाई अवस्था है, इसमें भी आपको सिंचाई करनी है। साथ ही साथ दोस्तों जब दाना बनता हो इसमें तब भी आप सिंचाई करें ताकि प्रकाश संश्लेषण अधिक से अधिक होवे और दाना अच्छे से भरे और उसमें तेल की मात्रा भी अच्छी से अच्छी हो सके। तो इस प्रकार से आप सिंचाइयाँ कर सकते हो। लेकिन दोस्तों सीडलिंग स्टेज पर यानी छोटा पौधा अवस्था, प्राइमरी फ्लोरिंग यानी जब फूल आना स्टार्ट हो उस समय, सेकेंडरी फ्लोरिंग यानी जब दूसरे फूल आना चालू है दूसरी बार में, और दोस्तों ग्रेन फिलिंग स्टेज यानी जब दाना इसमें बन रहा हो उस समय, चारों स्टेज पर आपको अपने को सिंचाई करना बहुत ही जरूरी है। अगर बात करें निराई गुडाई और खरपतवार नियंत्रण के बारे में तो आप रासायनिक खरपतवार नाशक का प्रयोग करना चाहते हो तो बुआई के समय पेंडीमिथालिन नामक खरपतवार नाशक का आप प्रयोग कर सकते हो, जो कि आपको स्क्रीन पर दिख रहा है कैसे यूज करना है और कितनी मात्रा में यूज करना है। पेंडी मिथालिन नामक खरपतवार नाशक का प्रयोग कर सकते हो। लेकिन दोस्तों आप प्रयोग नहीं करना चाहते हो तो आप निराई गुडाई करें और दो फीट की जब ऊंचाई होती है पौधे की तब तक ज़्यादा खरपतवारों का अटैक होता है, तो इस समय आपको निराई गुडाई अवश्य करनी है। तो दो बार निराई गुडाई अवश्य करें। दोस्तों अगर अपन बात करें कि बेस्ट बम्पर उत्पादन देने वाली, भारत में सबसे ज़्यादा उत्पादन देने वाली बेस्ट पाँच किस्में कौन कौन सी हैं, तो उसमें G C H ten, G C H nine, G C H seven, R H C एक, पी सी एच दो सौ बाईस आदि प्रमुख किस्में हैं। दोस्तों अगर बात करें कि अरंडी के फसल में लगने वाली बुवाई से अंत कीट बीमारियों के बारे में और उनके उपचार और बचाव के बारे में, तो दोस्तों अरंडी के अंदर जो सबसे ज़्यादा कीटों में लगता है अरंडी का सेमी लूपर, जो इस प्रकार का लूप बनाने वाली इल्ली होती है जो कलियों वगैरह को खाती हैं और पूरी तरह पौधा को केवल डंठल बचता है, पौधे को भी खा जाती हैं। साथ ही साथ दोस्तों इसके अलावा भी कई प्रकार की इल्लियाँ जो हेरी कैटरपिलर यानी बाल वाली इल्ली लग सकती हैं, आपको दिख सकती हैं। इसके साथ ही साथ तंबाकू की हरी इल्ली लग सकती हैं। कैप्सूल बोरर यानी जो लार्वा इसमें बोर करने वाला, कैप्सूल के अंदर बोर करने वाला, इसमें जो जो ये बीज विकसित हो रहा है, इसके अंदर जो फल विकसित हो रहा है, इसमें जो छेद करने वाला। दोस्तों अगर बात करें इन सभी प्रकार की इल्लियों के कंट्रोल के बारे में, तो इल्लियाँ आने से पहले आप एजाडिरेक्टिन 1500 ppm यानी नीम ऑयल को 5 एम एल प्रति लीटर पानी के हिसाब से प्रयोग कर सकते हो। लेकिन दोस्तों इल्लियों का अटैक हो गया है तो आप एमाबेक्टिन बेंजोइट पाँच परसेंट एस जी को आप 10 ग्राम प्रति 15 लीटर वाले पंप के अंदर, या दोस्तों एफ एम सी का कोराजन को आप 6 एम एल प्रति पंप के हिसाब से यानी 15 लीटर वाले पंप के हिसाब से आप प्रयोग कर सकते हो। या दोस्तों इल्लियाँ कम है तो आप प्रोफेनोफोस और साइपरमेथ्रिन को भी आप 2 एम एल प्रति लीटर पानी के हिसाब से प्रयोग कर सकते हो। साथ ही साथ दोस्तों रस चूसक कीट भी लगती हैं जो पत्तियों को मोड़ देते हैं और इनका रस चूसते हैं कोमल भागों का और पौधे को नुकसान पहुंचाते हैं। तो उसमें सफ़ेद मच्छर अगर आपको दिख रहे हैं सफ़ेद रंग के, तो उसके लिए आप डाइफेंथ्यूरोन पचास परसेंट डब्ल्यू पी को डेढ़ ग्राम प्रति लीटर पानी के हिसाब से या एसिटामिप्रिड बीस परसेंट एस पी को आप स्प्रे करें। सफ़ेद मच्छर के अलावा अन्य रस चूसक कीट दिख रहा है तो दोस्तों उसके लिए आप इमिडाक्लोप्रिड सत्रह पॉइंट आठ एस एल को आप दस एम एल प्रति पंद्रह लीटर वाले पंप के हिसाब से स्प्रे कर सकते हो या सौ एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से प्रयोग कर सकते हो। या दोस्तों सिंजेंटा की एलिका या इफ्को की इरुका को भी आप सौ अस्सी से सौ एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से प्रयोग कर सकते हो। तो दोस्तों इस प्रकार से आप प्रयोग कर सकते हो। साथ ही साथ जैविक कीटनाशक के रूप में आप एजाडिरेक्टिन 1500 ppm को 5 एम एल प्रति लीटर पानी के हिसाब से प्रयोग कर सकते हो। वही दोस्तों ज़मीन में दीमक लगती है, जो आपको दीमक जो इस प्रकार की सफ़ेद चींटियां होती हैं तो वो आपको जड़ें वगैरह को खाती हुई दिख जाएगी, या दोस्तों पौधों पर जड़ों की जो पौधे का तना है जड़ के पास में उसको या जड़ों में आपको मिट्टी की सुरंगें बनाती हुई दिख जाएगी। तो इसके लिए अपने को क्या करना है, बीज उपचार करना है।
चार एम एल प्रति किलो बीज को क्लोरोपाइरीफॉस बीस परसेंट इसी से। या दोस्तों अपने को क्या करना है, जमीन के अंदर सिंचाई के अंदर डेढ़ लीटर प्रति एकड़ के हिसाब से क्लोरोपाइरीफॉस बीस परसेंट इसी को सिंचाई जल में चलाना है। फसल को पाले से बचाने के लिए आपको सिंचाई करना है। सिंचाई जब भी पाला की दिक्कत आ सकती है, आपको लगता है कि पाला पड़ सकता है तो सिंचाई कर दीजिए, यानी ज़्यादा ठंड पड़ रही हो तो सिंचाई कर दीजिए। या दोस्तों सल्फर अस्सी परसेंट डब्ल्यू जी वाले को दो ग्राम प्रति लीटर पानी के हिसाब से स्प्रे कर दीजिए। या दोस्तों मेड़ों पर धुआँ कर दीजिए। इन सब उपायों को आप अपना सकते हैं। मिलीबग लगी हुई है तो उसके लिए प्रोफेनोफॉस को दो एम एल प्रति लीटर पानी के हिसाब से स्प्रे कर दीजिए। इस प्रकार की मिलीबग जो रस चूसती है पौधों का। अब बात करते हैं रोगों के बारे में, तो रोग कौन कौन से लगते हैं? तो सबसे ज़्यादा जो रोग लगता है वो है फ्यूजेरियम विल्ट यानी उकटा रोग, जिसमें दो स्टेज पर लगता है। पहला उगते ही छोटे पौधे का मरना, हाइपोकोटाइल का सूख कर पौधे का मरना, और दूसरा फूल आने से पहले या दोस्तों बड़े पौधे में लगना, जिसमें क्या होता है कि जो ऊपरी पत्तियां होती हैं वो झुक जाती हैं, लुढ़क जाती हैं, आपको देखिए, और निचली पत्तियों के जो किनारों के बीच में पीला पड़ के सूखने लगती हैं। उकटा रोग आने के बाद में इसका कोई भी बचाव या उपचार नहीं है। तो अपने को रोग आने से पहले ही जब बीज को बोते हैं तो उसको ट्राइकोडर्मा विरिडी या दोस्तों कार्बेंडाजिम मैनकोजेब जो कि अपन ने video में चर्चा की थी, उससे दो ग्राम प्रति किलो बीज को ट्राइकोडर्मा यूपीएल साफ से उपचारित करना है दोस्तों, या दोस्तों ट्राइकोडर्मा विरिडी से 10 ग्राम प्रति किलो बीज को उपचारित करना है। या दोस्तों बाद में खड़ी फसल के अंदर जमीन में एक से ढाई किलो प्रति एकड़ के हिसाब से ट्राइकोडर्मा विरिडी डालना है दोस्तों, और सिंचाई के अंदर सिंचाई कर देनी है दोस्तों। दोस्तों जो रोगी पौधा है उसको उखाड़ कर फेंक दीजिए, और जो अन्य पौधे हैं जाकि साफ पौधों में यह रोग ना फैले तो उससे बचाव के लिए आपको यूपीएल का साफ दो ग्राम प्रति लीटर पानी के हिसाब से या कॉपर ऑक्सीक्लोराइड को आपको दो से ढाई ग्राम प्रति लीटर पानी के हिसाब से दो ग्राम ही ले लीजिए। दो ग्राम कॉपर ऑक्सीक्लोराइड पचास परसेंट डब्ल्यू पी को स्प्रे कर दीजिए, जिससे यह रोग आने आगे नहीं फैलेगा दोस्तों, और पंद्रह दिन में इसी स्प्रे को आप दोहरा सकते हो। दोस्तों इन दोनों फफूंद नाशकों से अन्य सभी प्रकार के फफूंद रोग जो इसमें लगते हैं लगभग, जिसमें सर्कोस्पोरा लीफ स्पॉट जिसमें इस प्रकार के पत्तियों पर धब्बे हो जाते हैं, उसके साथ ही साथ दोस्तों फाइटोप्थेरा सीडलिंग ब्लाइट जो इसमें छोटे पौधे इस प्रकार से सूखने लगते हैं, ये दोनों रोग भी खत्म हो जाएंगे और साथ ही साथ अन्य सभी प्रकार के फफूंद रोग खत्म हो जाएंगे। सिवाय कि दोस्तों पत्तियों पर यदि आपको सफ़ेद चूर्णिल फफूंद के धब्बे दिखाई दे रहे हैं तो उसके लिए आपको सल्फर दो ग्राम प्रति लीटर पानी के हिसाब से स्प्रे करना है, या दोस्तों एजोक्सोस्ट्रोबिन तेईस परसेंट को एक एम एल प्रति लीटर पानी के हिसाब से स्प्रे करना है। यदि फूलों के जड़ने की दिक्कत आ रही है तो उसके लिए एन ए ए यानी प्लानोफिक्स जो बायर का आता है उसको चार एम एल प्रति 16 लीटर पानी के अंदर यानी 4 लीटर पानी में एक एम एल मिलाकर स्प्रे कर दीजिए, तो उससे फूलों के गिरने की दिक्कत भी कम हो जाएगी। जीवाणु धब्बा रोग हो रहा है तो इस प्रकार का, तो उसके लिए आपको स्ट्रेप्टोसाइक्लिन पीला पाउच जो आता है मार्केट के अंदर, उसको आपको प्रति 10 लीटर पानी के अंदर 2 ग्राम के हिसाब से स्प्रे करना है। तो दोस्तों इस प्रकार से आप अरंडी की बुआई से अंत तक संपूर्ण खेती कर सकते हैं और अच्छा उत्पादन ले सकते हैं। साथ ही साथ इन सभी प्रकार के रोगों की एक अलग से video मैंने डीप में बना रखी है, इनकी संपूर्ण जानकारी के बारे में।